काम करो ऐसा कि पहचान बन जाए, चलो ऐसे कि निशान बन जाए। अरे जिंदगी तो हर कोई जीता है मेरे दोस्त, जियो ऐसे कि मिसाल बन जाए। आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है और आप लोगों के लिए मैं लेकर आया हूं Class 12 इतिहास का वायरल प्रश्न। यानी यहां पर मैं आपको very very important objective questions कराने वाला हूं। देखिए आप लोगों का इतिहास का जो एग्जाम है 21 मार्च को होने वाला है और आप लोगों को पार्ट वाइज वीडियो मिलता रहेगा। ये हमारा पार्ट वन वीडियो है जहां पर हम लोग 40 से भी अधिक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसी प्रकार से हमारा बहुत सारा पार्ट आएगा, आप लोग हर एक पार्ट के वीडियो को अच्छे तरीके से देख लीजिए। अगर आपको जिंदगी में कुछ करना है ना तो पापा की परियों और माँ के अलादीन से दूर रहिए। यानी जो लड़के हैं वो पापा के परियों से दूर रहिए और जो लड़की है आप लोग माँ के अलादीन से दूर रहिए, तभी जाकर जिंदगी में कुछ उखाड़ सकते हैं। और भाई अभी पढ़ने का टाइम है, अभी पढ़ लीजिए, फिर बाद में जो करना है कर लीजिएगा, लेकिन अभी वक्त है पढ़ाई का, जिंदगी में कुछ करने का, अपना रिजल्ट सुधारने का। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके हर एक क्वेश्चन को बहुत ही सिंपल तरीके से और ईजी तरीके से डिस्कस करते हैं। और इस प्रकार से आप लोगों को लगातार वीडियोज मिलता रहेगा, बस आप लोग तैयारी पे फोकस करिए। चलिए भाई देख लेते हैं। देखिए हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन क्या है, आप लोग देख सकते हैं कि हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रावी नदी, ऑप्शन नंबर टू। यहाँ पर मैं आपको फटाफट फटाफट बताता हूँ, ज्यादा आपका टाइम बर्बाद नहीं करूंगा, जो जेन्युइन चीज है उसी को यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। और यहाँ पर आप लोग क्या करिए, नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर दीजिएगा कि आप लोग यहाँ पर मैं आपको जितना क्वेश्चन बता रहा हूँ इसमें से आप लोग कितना क्वेश्चन का आंसर सही दे रहे हैं। इसके बाद हमारा जो अगला क्वेश्चन है, देखिए इसके बारे में मैंने आप लोगों को बहुत सारा ट्रिक भी बताया था कि मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया था, किसने किया था भाई? देखो जोदड़ो, हाथ कौन जोड़ता है? जो दास होता है, तो राखल दास बनर्जी इसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर दो का क्या होगा, ऑप्शन नंबर दो, यानी कि राखल दास बनर्जी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और हड़प्पा सभ्यता का बात करा जाए, यानी कि हड़प्पा का उत्खनन या फिर हड़प्पा का जो खोज है किसने किया है, तो दयाराम साहनी ने किया है भाई। मैंने आप लोगों को ट्रिक के माध्यम से भी पहले बता दिया था। तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, यानी कि राखल दास बनर्जी। फटाफट आप लोग नोट डाउन करते चलिए, आगे चलते हैं, बहुत सारा क्वेश्चन है, बस केवल आप लोग दिल थाम कर बैठ जाइए। अगला जो प्रश्न है क्या है कि हड़प्पा सभ्यता में हमें हल के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए। देखिए हल, हल का जो प्रमाण है कहाँ से मिला है। देखिए हल हम लोग कहाँ जोतेंगे, यहाँ पर चार ऑप्शन में से, तो जाहिर सी बात है भाई बगान में जोतेंगे। कहाँ जोतेंगे? बगान में। तो बगान से आ रहा है बंगा, यानी कि काली बंगा। काली बंगा में हमें क्या है, हल का प्रमाण मिला है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देख लीजिए हमारे पास क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर है कि 16 महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली महाजनपद कौन सा था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मगध। क्या हो जाएगा? मगध। मगध जो था ये 16 महाजनपदों में से सबसे शक्तिशाली महाजनपद था। क्वेश्चन नंबर पांच क्या है भाई, देख लीजिए कि पुराणों की संख्या कितनी है। पुराणों का जो संख्या है, टोटल पुराणों की संख्या कितनी है आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 18, यानी कि पुराणों की संख्या कितनी है भाई, तो 18 टोटल इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है कि अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? तो अर्थशास्त्र के लेखक चाणक्य, जिसको कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है और इन्हें हम लोग विष्णुगुप्त भी बोलते हैं। तो अर्थशास्त्र के लेखक चाणक्य बोलिए, कौटिल्य बोलिए, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सात की ओर चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात हमारे पास क्या है। क्वेश्चन नंबर हमारे पास सात क्या है कि महाभारत के आदि पर्व के किस अध्याय में भीष्म द्वारा आठ प्रकार के विवाहों का वर्णन किया गया है। देखिए अगर हम लोग महाभारत का बात करें तो महाभारत में टोटल मिलाकर आठ प्रकार के विवाह का वर्णन किया गया है। यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि महाभारत के अनुसार विवाह कितने प्रकार के होते हैं, चार ऑप्शन दे दिया जाएगा और आपका सही उत्तर हो जाएगा आठ। ठीक है, महाभारत में विवाह कितने प्रकार के हैं, तो आठ प्रकार के हैं। और ये जो चीज है यह किसमें वर्णित है ये आपको बताना है भाई। ठीक है, यानी कि आदि पर्व के किस अध्याय में ये है लिखा हुआ कि महाभारत में आठ प्रकार के विवाह होते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि एक सौ दोवें अध्याय, यानी एक सौ दो नंबर वाला जो अध्याय है इसी में लिखा गया है कि महाभारत में आठ प्रकार के विवाह होते हैं। ठीक है, अब आपको भी कौन सा विवाह करना है आप लोग डिसाइड कर लीजिए। इसके बाद हमारा जो अगला जो क्वेश्चन है भाई क्या है कि अंबा अंबालिका किसकी पत्नियां थी। ठीक है, यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है। तो अंबा अंबालिका जो पत्नी है किनका, तो विचित्र वीर्य इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई आंसर? विचित्र वीर्य इसका आंसर हो जाएगा। अंबा महाभारत में काशीराज की पुत्री बताई गई है। अंबा की दो और बहनें थी, अंबिका और अंबालिका। याद रखिएगा, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है कि महर्षि व्यास द्वारा उत्पन्न संतान थी, तो पांडु, धृतराष्ट्र, विदुर ये सब के सब हो जाएंगे, यानी कि नौ का सही उत्तर ऑप्शन नंबर फोर, ये सभी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की ओर, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस हमारे पास क्या है कि महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था। यहाँ पर एक अनुस्वर दे दीजिएगा कहाँ हुआ था। ठीक है, तो महात्मा बुद्ध का जो जन्म है ये लुम्बिनी में हुआ था। ठीक है, दस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। आगे चले भाई क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर, देख लीजिए क्वेश्चन नंबर इलेवन हमारे पास क्या है कि स्तूप का संबंध है, तो स्तूप का संबंध बौद्ध धर्मों से है। किससे है? बौद्धों से है, बौद्ध धर्म से है। तो ग्यारह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, यानी कि बौद्धों से इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देख लीजिए क्या है भाई। क्वेश्चन नंबर बारह हमारे पास है कि जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे, तो ऋषभदेव जो थे ना ये जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे और महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें या फिर अंतिम तीर्थंकर थे, याद रखिएगा। बारह का सही उत्तर यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, ऋषभदेव बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह के चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह हमारे पास क्या है कि अल बरूनी किसके साथ भारत आया? तो अल बरूनी मोहम्मद गजनी के साथ, या फिर कहीं कहीं पर गजनवी भी लिखा रहता है, गजनवी, ठीक है। तो मोहम्मद गजनी के साथ भारत आए थे, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 की ओर चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 14 हमारे पास क्या है। यात्रियों का राजकुमार किसे कहा गया है? तो ह्वेनसांग को यात्रियों का राजकुमार कहा गया है। क्वेश्चन नंबर 15 क्या है भाई, देख लीजिए कि इब्न बतूता किस देश का यात्री था? तो मोरक्को, ठीक है, मोरक्को इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16 देख लीजिए क्या है कि निम्न में से महिला संत थी, तो यहाँ पर आ, मीरा, अंडाल, कराइकल सबके सब हो जाएंगे, यानी कि इनमें से सभी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर मैं आपको एक लॉजिक बताता हूँ। लॉजिक हमारा क्या है कि अगर कभी भी इनमें से सभी दिया रहे ना ऑप्शन में, तो याद रखिएगा इसका 99% चांस होता है कि हमारा ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। 99% चांस होता है कि इनमें से सभी हमारा आंसर होगा, लेकिन फिर भी आप लोग देख लीजिएगा। और कभी भी अगर इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं अगर दिया रहे तो याद रखिएगा ये 99% चांस होता है कि ये हमारा आंसर नहीं होगा, और इनमें से सभी जो है ये 99% चांस होता है कि ये हमारा आंसर होगा। ये एक लॉजिक है, कोई जरूरी नहीं कि हर बार सही होगा। मैंने 99% का बात किया है, 100% का बात नहीं किया है। इसके बाद हमारा जो अगला क्वेश्चन है देख लीजिए क्या है। क्वेश्चन नंबर 17 क्या है कि कराइकल अमैयार नामक महिला किसकी भक्त थी? तो ये शिव भक्त, ठीक है। 17 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 की ओर बढ़ते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 18 क्या है। विष्णु को अपना पति कौन मानती थी? ठीक है, तो अंडाल, ठीक है, अंडाल इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए मीरा जो है ना ये कृष्ण को अपना पति मानते थे। अब देखिए यहाँ पर इनमें से सभी इसीलिए नहीं हुआ क्योंकि कराइकल जो है ये शिव भक्त थी, अभी मैंने आप लोगों को बता दिया ये शिव को मानने वाली थी, इसीलिए। इसके बाद हमारा जो अगला प्रश्न है भाई देख लीजिए, अगला प्रश्न हमारे पास क्या है। क्वेश्चन नंबर 19 क्या है कि सर्वप्रथम विजयनगर की यात्रा पर आने वाला विदेशी यात्री कौन था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा निकोली कॉन्टी। क्या हो जाएगा? निकोली कॉन्टी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 की ओर बढ़ते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 20 हमारे पास क्या है। क्वेश्चन नंबर 20 है कि हम्पी को यूनेस्को द्वारा विश्व पुरातत्व स्थल किस वर्ष घोषित किया गया? तो 1986 में घोषित किया गया था, 1986 इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21 देख लीजिए हमारे पास क्या है कि विजयनगर का महानतम शासक कौन था? तो कृष्णदेव राय विजयनगर के सबसे महान शासक थे। क्वेश्चन नंबर 22 क्या है भाई, यहाँ पर देखिए कि आईन अकबरी नामक प्रसिद्ध ग्रंथ की रचना किसने की? तो अबुल फजल ने किया था। किसने किया था? अबुल फजल ने किया है। इसके बाद का जो हमारा अगला प्रश्न है कि अकबरनामा किसने लिखा था? यह भी अबुल फजल की कृति है, अबुल फजल ने ही लिखा है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 24 क्या है कि अकबरनामा एवं आईन अकबरी के अनुवादक कौन थे? तो यहाँ पर जो अनुवादक है ना, यहाँ पर सब हो जाएंगे, बेबरी भी हो जाएगा, जेरेट भी हो जाएगा, ब्लैकमैन भी हो जाएगा, सभी, यानी कि इनमें से सभी इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि सबने किसी न किसी प्रकार से अनुवाद किया है।
क्वेश्चन नंबर 25 है कि हुमायूं का भाई कौन था? तो कामरान भी थे, अस्करी भी था, हिंदाल भी था, ये सभी इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26 की ओर बढ़ते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 26 हमारे पास क्या है। क्वेश्चन नंबर 26 है कि मुगलकालीन चित्रकला किसके काल में चरमोत्कर्ष पर पहुंची? तो जहांगीर, जहांगीर इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17 देख लीजिए भाई क्या है, यहाँ पर है कि रज क्या है, रज्मनामा के नाम से किस ग्रंथ का फारसी अनुवाद किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा महाभारत। महाभारत को मतलब रज रज्मनामा में अनुवाद किया गया है। रज्मनामा माने होता है युद्ध की पुस्तक, और रज्मनामा क्या भाई, इसको महाभारत में, महाभारत को इसमें क्या किया गया, फारसी भाषा में इसको अनुवाद किया गया है। इसके बाद अगला जो प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 28 क्या है कि फ्रांसिस बुकानन कौन था? तो भाई एक चिकित्सक, एक डॉक्टर थे फ्रांसिस बुकानर, बुकानन, ठीक है, फ्रांसिस बुकानन न एक इतिहासकार थे और ना ही सर्वे अधिकारी, बल्कि वो ये क्या थे, एक चिकित्सक थे, एक डॉक्टर थे। लेकिन देखिए मतलब प्रीवियस क्वेश्चन पेपर अगर आप लोग देखिएगा तो मतलब कहीं पर ना इस प्रकार से क्वेश्चन दिया गया है कि फ्रांसिस बुकानन कौन था ऐसे, और यहाँ पर कहीं पर भी देख लीजिए डॉक्टर वाला ऑप्शन नहीं दिया गया है। सैनिक है, गायक है, अभियंता है, सर्वेक्षक है। तो सैनिक तो था नहीं, गायक तो था नहीं, अभियंता भी था नहीं, ऐसे सर्वेक्षक भी वो नहीं था, बट कुछ हद तक अगर देखा जाए तो सर्वेक्षण का काम भी किया था। इसलिए अगर इस प्रकार का ऑप्शन दिया रहे तो हम यहाँ पर सर्वेक्षक, सर्वेक्षक के सर्वेक्षक पर हम लोग टिक कर देंगे। लेकिन एक्चुअल में कौन थे भाई, तो एक डॉक्टर थे, एक चिकित्सक थे, याद रखिएगा। फ्रांसिस बुकानन कौन था, एक चिकित्सक, एक डॉक्टर थे। लेकिन अगर ऑप्शन में नहीं मिले तो आप सर्वेक्षक पे टिक कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 30 की ओर बढ़ते हैं, देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 30 हमारे पास क्या है। क्वेश्चन नंबर 30 है कि फ्रांसिस बुकानन के विवरण की तुलना इतिहास के किस स्कूल से की गई है, तो एनाल्स हो जाएगा इसका बिल्कुल सही आंसर। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आरंभ हुई तो 10 मई से शुरू हुआ था, 10 मई अठारह सौ सत्तावन से, तो 10 मई इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 32 क्या है देख लीजिए भाई यहाँ पर कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था, तो लॉर्ड कैनिंग थे, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान लॉर्ड कैनिंग भारत के गवर्नर जनरल थे। वे अठारह सौ अंठावन में भारत के पहले वायसराय भी बने। भारत के पहले वायसराय कौन थे, अठारह सौ अंठावन में बने थे लॉर्ड कैनिंग, याद रखिएगा। आगे चलते हैं भाई क्वेश्चन नंबर 33 की ओर, देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 33 हमारे पास क्या है। क्वेश्चन नंबर 33 है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पूर्व अफवाहें फैल रही थी, कौन सी अफवाह सही है? कारतूसों में गाय एवं सुअर की चर्बी भरी हुई है, बिल्कुल सही है। घी, आटा और शक्कर में गाय और सुअर की हड्डियों का चूरा मिलाया है, बिल्कुल सही है। गांव में चपाती एवं छावनी में कमल के फूल भेजे जा रहे हैं, ये भी सही है। तो यहाँ पर जितना भी अफवाह दिया गया है हर एक अफवाह सही है। क्वेश्चन नंबर 34 देख लीजिए भाई क्या है। क्वेश्चन नंबर 34 है कि कलकत्ता में अंग्रेजों की किलेबंद बस्ती का नाम था, तो इसका नाम था फोर्ट विलियम या फिर विलियम फोर्ट भी आप लोग बोल सकते हैं। फोर्ट विलियम कोलकाता में हुगली नदी के पूर्वी किनारे पर बना एक किला है, याद रखिएगा किस नदी के किनारे स्थित है, तो हुगली नदी के किनारे स्थित है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35 कि भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित हुई। भारत का पहले राजधानी कलकत्ता था, फिर कलकत्ता से दिल्ली शिफ्ट हो गया। अभी जैसे हमारे लोगों का राजधानी क्या है, नई दिल्ली है ना, तो दिल्ली शिफ्ट कब हुआ था ये आपको बताना है, तो 1911 में, ठीक है, नोट कर लीजिए 1911 अगला क्वेश्चन 36 क्या है कि विक्टोरिया टर्मिनल किस स्थापत्य शैली का उदाहरण है? तो नवगथिक हो जाएगा इसका आंसर। ये नवगथिक शैली का उदाहरण है और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 37 क्या है कि महात्मा गांधी की आत्मकथा किस भाषा में थी? तो गुजराती भाषा में, और इसके आत्मकथा का नाम था सत्य के प्रयोग। महात्मा गांधी का जो आत्मकथा उसका जो जीवनी लिखा गया है सत्य के प्रयोग में गुजराती भाषा में लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है कि अंटो दिस लास्ट नामक रचना किसकी है? तो ये जो रचना है भाई किसका है? रस्किन का है। याद रखिएगा किसका? रस्किन इसका आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी का जन्म हुआ कब हुआ था? 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। याद रखिएगा गुजरात के पोरबंदर में 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। क्वेश्चन नंबर 40 क्या है कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? तो दिल्ली चलो का जो नारा है सुभाष चंद्र बोस ने दिया है। 40 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41 देख लीजिए क्या है कि मुस्लिम लीग ने मुसलमानों हेतु पृथक राष्ट्र पाकिस्तान की मांग कब उठाई? तो 1940 ईस्वी में उठाया था। यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिया गया है इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर 1940 बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देख लीजिए यहाँ पर क्या है भाई, किस प्रकार से क्या हुआ था। मार्च 1940 को मुस्लिम लीग का अधिवेशन लाहौर में हुआ था। इसकी अध्यक्षता मोहम्मद अली जिन्ना ने की थी। इस अधिवेशन में भारत से अलग एक मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग की गई थी। कंप्लीट यहाँ पर मैंने जो ये सब जो पॉइंट्स में लिख दे रहा हूँ आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है, ये सब नोट कर लीजिए, पढ़ लीजिए। क्वेश्चन नंबर 42 देख लीजिए भाई हमारे पास क्या है। क्वेश्चन नंबर 42 है कि सुभाष चंद्र बोस भारत राष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने? ठीक है, कब बना था भाई? तो 1938 एवं उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी दोनों में, दोनों में बना था। 1938 में भी बना था, उन्नीस सौ उनचालीस में भी बना था। क्वेश्चन नंबर 43 देख लीजिए यहाँ पर हमारे पास क्या है। तो क्वेश्चन नंबर 43 है कि संविधान सभा द्वारा प्रारूप समिति का गठन कब किया गया? तो 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था और प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर या फिर डॉक्टर बी आर अंबेडकर आप लोग बोल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 क्या है भाई देख लीजिए कि संविधान को बनने में कितना समय लगा था। ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 2 वर्ष 11 महीना 18 दिन। 2 वर्ष 11 महीना 18 दिन, ऑप्शन नंबर 2 यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और इसमें लगभग लगभग 64 लाख रुपया का खर्चा हुआ था। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो। आगे आप लोगों को और वीडियो मिलता रहेगा। अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।